दोस्तों किया आप भी चुहे के आतंग से बहुत जादा परिशान है चुहों ने आपके घर में बसेरा डाल रखा है बहुत महगी महगी चीजें आपकी कुतर डाली हैं कपड़े कुतर डाले हैं जिससे आप चाहते हैं कि इनसे जल से जल छुटकारा मिल जाए और आप कीट सक्का उपयोग करते हैं जिससे वो मर जाते हैं तो आज मैं आपके साथ एक ऐसा तरीका शियर करूँगी जिससे आप विना मारे चुहों को अपने घर से हमेशा के लिए भगा सकते हैं तो चलिए दोस्तों विनादेरी की आज का वीडियो शुरू करते हैं इस रेमटी को ब परता नहीं था तो मैंने किया कि आप पॉलिथीन ले लिया इसी तरह से आप पॉलिथीन भी ले सकते हैं और इसके अंदर आपको डाला है आटा यहां पर मक्के का आटा वाजरे का आटा मैदा बेसन कुछ भी ले सकते हैं इसके अंदर आपको एक चीज और डालनी है देसी जो देसीगी होता है, वो चुहों को बहुत जादा पसंद होता है, इसकी जो खुसबू होती है वो इह आट्रेक्ट करती है, जिससे वो खिचे चले आते हैं इसको खाने के लिए. इसलिए देसीगी डालना बहुत ज़रूरी है. इसको आप इसकी बिल्कुल भी मत कीजेगा, जो जो चीजी मैंने बताई है जरू से आपको इस्तमाल करनी है अब अगली चीज आपको लेना है यहाँ पर थोड़ा सा सैनेटाइजर कोई भी सैनेटाइजर आप यूज करते हों जो भी आपके पास हो वो ले लिजेगा थोड़ा सा आपको क्या करना है इस आटे के अंदर मिक्स कर देना है अच्छा जो आटा है आप अपने हिसाब से बना सकते हैं आपके घर में ज़्यादा कम रहे हैं तो आप ज़्यादा आटा ले लीजेगा और कम कम रहे हैं तो आप यहां पर थोड़ा आटा भी ले सकते हैं कम इन तीनों चीजों को मतलब जो हमने आटा इसके अंदर डाला है हारपेक और jó सैनेटाइजर और गही इन सभी चीजों कोwould अच्छे से आपको इस तरह से मिक्स कर लेना है मतलब ड्राइफ़ोम में ही अच्छे से इस तरह से हाथों से मसलğ樂 हैं तो सारी चीजे आपसमें बढ़िया से यहाँ पर यह देखिए मिक्स हो जाएंगी इसके बाद आपको क्या करना दोस्तों पानी लेना है और पानी को थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर डालना है और एक हाथ पर आपको क्या करना इस तरह से पॉलेथीन बांद लेना है आप चाहें तो गल पॉलेथीन आप बांद लेंगे ना तो आपको खुजली भी नहीं होगी और अगर आपको कोई परिशानी है तो ऐसे ही आप चम्मस से या फिर किसी चीज़ से गून सकते हैं यह देखिए इससे हमारा बरतन भी खराब नहीं हुआ और हमारा यहाँ पर आटा भी यह देखि चार पांच छे जितनी भी आपको चाहिए जितनी जगा आपको डलना है ना उस हिसाब से आप इसकी गोलियां बना कर तयार कर लीजेगा दोस्तों हम किटना सक को उप्यूग करते हैं जिससे की चुहे मर जाते हैं और इसके बाद हम उन्हें ढूनते रहते हैं घर में भाई में ही चुहे सबसे ज़्यादा एक्टिव होते हैं सबसे ज़्यादा हमारे घर आते हैं किचन में घूमते हैं तो इस तरह से एक गोली आपको क्या करना है किचन में रख देना है किचन में तो जरूर से रखेगा क्योंकि सबसे ज़्यादा जो चुहे होते हैं किचन में ही म बच्चों की पॉंच से दूर रखते तो इसको भी आप बच्चों की पॉंच से दूर रखे इसलिए मैं बोल रही हूं रात में लगाएगा इसको एक तो चुहे भी रात में हमारे घर में आते हैं दूसरा बच्चे भी सो जाते हैं और सुबा जब उठेंगे तो ये गोलिया इस तरह से कोनों में जरूर डालेगा क्योंकि कोनों में चुहे सबसे ज़ादा भागते हैं ठीक है इस तरह से हर उस जगा पर आपको रख देना है जहां पर भी चुहे सबसे ज़ादा आते हैं तो मेरे कहने से दोस्तो एक बार आप इसको ट्राइ करके जरू से देखेगा बहुत ही बढ़िया आपको रिजल्ट मिलेगा और इसमें हमारा एक भी पैसा खर्च नहीं हुआ है तो जरू से इसको ट्राइ किये वीडियो को जादा से जादा अपने फ्रेंड्स और फैमिले मे शेयर करना बिलकुल भी न भूलें तो कल फिर से मिलेंगे एक नहीं वीडियो में बाबा एब्रिवान एंड थैंक्स फॉर वाचिंग